यूपी के सोनभद्र में गेहूं की बुआई हुए लगभग डेढ़ महीना हो गया है, लेकिन अभी भी जनपद में किसानों को पानी नहीं मिल पा रहा है। इसकी वजह से उनकी फसलें खराब होने की कगार पर हैं।
गेहूँ की सिंचाई नहीं हो पा रही है न पता चला कि नहीं धनरौद बाँध में पानी नहीं है सोन लिफ्ट से पानी आ नहीं पा रहा है।
किसानों का कहना है कि हम लोगों ने कई बार अधिकारियों से शिकायत भी की, लेकिन अभी तक नहर में पानी उपलब्ध नहीं कराया गया है।
अरे करीब हो गया पंद्रह दिन।
अच्छा तो इससे क्या दिक्कत होगी?
दिक्कत जैसे गेहूँ वेहूँ सब फसल डाल हो जाएगा इसलिए कोई कोई अगर दस दिन और नहीं आएगा तो इसलिए सारा फसल खत्म हो जाएगा।
वहीं सिंचाई विभाग के एसडीओ राजीव प्रसाद का कहना है कि, कि धनरौल में बांध में पानी की कमी की वजह से नहरों में पानी नहीं छोड़ा जा रहा है।
धंधरौल बांध में चूँकि पानी कम है और उसमें एक्चुअली में हम लोगों को 600 सौ एमसीएफटी पानी गर्मी में पेयजल के लिए सुरक्षित रखना पड़ता है और आज की स्थिति में उस समय इसमें पाँच सात सौ पचास एम सी एफ टी पानी शेष बचा हुआ है। तो कुछ लीकेज भी जाता है और लीकेज को ध्यान में रखते हुए पानी न छोड़ने का अधिशासी अभियंता महोदय ने आदेश भी किया है, क्योंकि 600 सौ एमसीएफटी पानी 15 मई तक हम लोगों को धंधरौल बांध में रखना है।